दोस्तों, अगर पुलिस टाइम रहते हुए चंदन वर्मा के खिलाफ कठोर कदम उठाती, उसके खिलाफ कठोर कार्रवाई करती, तो आज और एक कातिल, एक अपराधी chandan verma sunilkumar और उसकी पत्नी और साथ ही साथ दो बच्चों को बड़ी बेरहमी के साथ मौत के घाट ना उतारता। जी हाँ दोस्तों, अमेठी के अंदर तीन अक्टूबर को जो हत्याकांड हुआ उसने पूरे उत्तर प्रदेश में क्या एक सनसनी फैला दी। सब लोग सकते में हैं कि कैसे एक गवर्नमेंट teacher sunilkumar को पूरे परिवार के साथ उसी के घर में घुसकर चंदन वर्मा नाम के एक अपराधी ने बड़ी बेरहमी के साथ गोली मारकर उनकी हत्या कर दी। साथियों, ये एक ऐसा सनसनीखेज हत्याकांड है जो आजकल पूरे भारत में क्या है चर्चा का विषय बना हुआ है कि कैसे एक सरफिरे आशिक ने, कैसे एक सरफिरे प्रेमी ने अपनी प्रेमिका पूनम से बदला लेने के लिए उसके पूरे परिवार को ही ख़त्म कर डाला। दोस्तों, मेरा नाम है वाजिद अली, आप देख रहे हैं wajid motivation YouTube channel. साथियों, तीन अक्टूबर दो हज़ार चौबीस की वो घटना अमेठी के अंदर जो उत्तर प्रदेश में हुई, एक ऐसी घटना जिसने पूरे उत्तर प्रदेश को क्या है सकते में कर डाला। हर लोगों की जुबान पर सिर्फ एक ही घटना, वो है अमेठी में जो सुनील कुमार टीचर के परिवार की हत्या हुई है कि कैसे एक कातिल ने न सुनील कुमार को छोड़ा, उसको तीन गोली मारी, न उसकी पत्नी पूनम को छोड़ा, उसको दो गोली मारी, और साथ ही साथ कातिल का यहाँ तक मन नहीं भरा, उसने दो मासूम सी बच्ची जिसकी उम्र एक पाँच साल की दरस्टी और एक डेढ़ साल की बच्ची, उसको भी गोली मारकर बड़ी बेरहमी के साथ मौत के घाट उतार दिया। साथियों, अगर पुलिस अट्ठारह अगस्त दो हज़ार तेईस को जब सुनील कुमार की पत्नी पूनम ने चंदन वर्मा के खिलाफ रायबरेली के थाना कोतवाली में एक एफआईआर लॉन्च करवाई थी और उसमें कहा था कि चंदन वर्मा ने मेरे साथ मारपीट की है, मेरे साथ अश्लीलता की है, उसने मुझे भी मारा, मेरे पति को भी मारा, और अगर फ्यूचर में हमारे साथ किसी भी तरह की कोई अनहोनी होती है या कुछ भी होता है तो इसका जिम्मेदार सिर्फ चंदन वर्मा होगा। और साथियों, हालात सेम वही हुई और चंदन वर्मा ने punam punam bharti के पूरे परिवार को ही क्या है मौत के घाट उतार दिया। साथियों, अट्ठारह अगस्त दो हज़ार तेईस जब चंदन वर्मा के खिलाफ पूनम भारती ने केस दर्ज कराया छेड़छाड़ का, मारपीट का, तो पुलिस ने उसको गिरफ्तार तो किया था, लेकिन तीन दिन बाद ही उसकी जमानत हो जाती है। अगर उसकी जमानत ना होती, वो जेल के अंदर रहता, तो आज इतना बड़ा हत्याकांड ना होता। वो जेल से छूटता है, सनकी माइंड आके जहर खाता है और उसके बाद क्या है उसको हॉस्पिटल में एडमिट करा दिया जाता है, ठीक होता है।
छुट्टी मिल जाती है, लेकिन उसका जो सनकी, उसका जो प्रेम में डूबा हो जो दिमाग, वो पूनम के साथ जो बदला लेना चाहता था, वो खुरापात या उसके दिमाग में घूम रही थी। और वो अपने व्हाट्सएप में एक बायो लगाता है कि पांच लोग मरने वाले हैं और मैं जल्द ही आपको दिखाऊंगा। पहले ही उसने इस घटना के बारे में बता दिया था कि क्या होगा, लेकिन सब ने उसको लाइटली लिया, कोई इसको नहीं समझ सका। और तीन अक्टूबर को उसने रायबरेली से अमेठी आकर उस घटना को अंजाम दिया कि कैसे उसने एक हंसते खेलते परिवार, sunilkumar के परिवार को, जो कि पैसे से एक टीचर है, बच्चों को पढ़ाता है, हमारे समाज के भविष्य को बनाता है, चंदन कुमार उनके घर में जाता है और एक के बाद एक के बाद पिस्टल से फायर करके पूरे ही परिवार को मौत के घाट उतार दिया जाता है। आखिर इसका जिम्मेदार कौन है? अगर पुलिस टाइम रहते हुए कुछ इस तरह के अपराधों में सख्त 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 से सख्त कार्रवाई करे, ठोस कदम उठाए, तो कोई भी अपराधी इस तरह का अपराध करने के लिए क्या उतावला नहीं होगा, कमिट नहीं होगा कि इतने बड़े घटना को अंजाम दे। पूनम के साथ चंदन वर्मा ज़बरदस्ती करता था, उसके साथ ज़बरदस्ती रहने की कोशिश करता था, उसके साथ शादी करने की कोशिश करता था, लेकिन जब पूनम नहीं मानी तो उसने उसको क्या है सबक सिखाने के उद्देश्य से पूरे परिवार को ही मौत के घाट उतार दिया। ये एक ऐसा हादसा, ये एक ऐसा केस है जिसने पूरे उत्तर प्रदेश में खलबली मचा दी है और इस बात की पोल खोल दी है कि आप भले ही लाख दावे करो कि उत्तर प्रदेश में राम राज्य है, कानून का राज है, ऐसा नहीं है। उत्तर प्रदेश में अगर कानून का राज होता तो कोई भी अपराधी इतना बड़ा कदम उठाने से पहले एक बार सोचता। उसने sunilkumar को तो मारा ही मारा, साथ में उसकी पत्नी पूनम को मारा और सबसे बड़ी दरिंदगी अगर उसने की तो उन दो मासूम बच्चों की हत्या। जी हाँ, उन दो मासूम बच्चों की हत्या जिसकी जिसमें एक की उम्र मात्र पाँच साल, एक की डेढ़ साल। कातिल चंदन वर्मा ने उनको भी नहीं छोड़ा और उनको भी मौत के घाट उतार दिया। तीन अक्टूबर को उनके घर पे पहुंचता है, दोनों के साथ बदतमीजी करता है sunilkumar उसकी पत्नी के साथ में। पूनम को बोलता है कि चल मेरे साथ चल, शादी कर। जब वो नहीं मानी तो ऑन the spot पहले sunilkumar को तीन गोली मारी जाती है, फिर उसकी पत्नी पूनम को दो गोली मारी जाती है और जब उनकी बच्ची अपने पापा से लिपटती है तो उनको भी वह गोली मार देता है। साथियों, एक ऐसा सरफिरा, एक ऐसा सन की आशिक आप कहे जिसने एक हंसते खेलते हुए परिवार को इस दुनिया से उठा दिया, उसका पूरा ही परिवार ख़त्म करके उनकी ज़िंदगी को उजाड़ दी। यह है हमारे देश भारत, यह है हमारे प्रदेश उत्तर प्रदेश का हाल कि अपराधी जब चाहे जहां चाहे किसी को भी मार सकते हैं, किसी को भी लूट सकते हैं, किसी का भी घर उजाड़ सकते हैं। ये ऐसा दरिंदा, ऐसा कातिल है, इसको सजाए मौत होनी चाहिए, इसको फांसी की सज़ा होनी चाहिए, ताकि दूसरों लोगों को भी एक मैसेज मिले कि कोई किसी के परिवार को इस तरह से बर्बाद ना करे कि उसने एक नहीं, दो नहीं, चार हंसते खेलते लोगों की जान ले ली और पूरा ही परिवार तबाह और बर्बाद कर दिया, उसको मौत के घाट उतार दिया।
दोस्तों, आप क्या प्रतिक्रिया देना चाहेंगे चंदन वर्मा के लिए? क्या ऐसे लोगों की सज़ा सिर्फ सजाए मौत है? क्या ऐसे लोगों को फांसी होनी चाहिए ताकि भारत में इस तरह कोई अपराध ना हो? लेकिन हमारा कानून इतना लचीला है, इतना मतलब ढीला कानून है कि अगर हम टाइम रहते हुए ऐसे अपराधियों पर सख्त सख्त से सख्त कार्रवाई कर दे तो ऐसे अपराध ना हो, ऐसे अपराध करने के लिए कोई कमिट ना हो। लेकिन हम चीज़ों को लाइटली लेते हैं और फिर बड़े बड़े अपराध हो जाते हैं जिसमें पूरा का पूरा परिवार ख़त्म हो जाता है। और ऐसे ही हुआ अमेठी की इस घटना तीन अक्टूबर को, जब चंदन वर्मा ने सुनील कुमार, पूनम और उसकी दो बच्चों की बड़ी बेरहमी के साथ हत्या कर दी।